केंद्र की राजनीती के कितने ही गटबंधन का सिरा बिहार की धर्ती से जुड़ा, बिहार की इंजिनियरिंग के फॉर्मूले से जुड़ा लेकिन आज की तारीख में सबसे बड़ा सवाल जो विपक्षी एकता को लेकर उठता है वो ये कि गटबंधन यूपीय होगा यानि कि उसकी अगवाई कॉंग्रेस वारा की जाएगी या फिर एक तीसरा मोर्चा होगा करनातक में नफरत की बाजार बंद हुई है, मोहबबत की दुकाने खुली है जनताब जागरुक बन गई है, वो ऐसी राज़ीती नहीं चाहती जो अपना ध्यान बटका है करनातक के नतीजों ने कॉंग्रेस में नई जान भर है लेकिन राज़्ट्री इस तर पर अगर विपक्षी दलों के बीच कोई आम सहमती बती है तो कॉंग्रेस की भुमिका क्या होगा? विपक्षी गट बंधन के सामने पहला और सबसे पड़ा सवाल जही है कॉंग्रेस राष्ट्री इस पार्टी है नए उत्साह में है खोद को लीडिंग रोल में देख रही है लेकिन एक नजर उन साथियों के मन को भी समझ लीजे जो 23 जून की कारिक्रम में शामिल कोई ज्यादा से ज्यादा विपक्ष जो लाइट मांड़ेट पार्टी जो है उन सब को जो है गोल बंध किया जाए एक साथ बैठा जाए अब जिम्यदारी कॉंग्रेस की बंती है कि रिज़न पार्टी को आगे करें और उनके साथ खड़े हों जिससे भाते जिम्यदा पार्टी का मुकाबल्या करें आ सके बात सिर्फ इतनी नहीं बलकि विपक्षी एकता के अलम बरदारों के सामने एक बड़ा काम ये भी होगा कि कॉंग्रेस के साथ अखिलेश, केजरिवाल और ममता को कैसे राजी करेंगे सीता राम ये चुरी और डी राजा के साथ आने के लिए ममता कैसे मानेंगी और अगर सब साथ आ भी कए तो क्या नेताओं के एक होने पर जमीनी इस तर पर वोर्ट भी शिफ्ट कराया जा सकेगा ये कैसी महबबत है जो सिखों का नरसंगहार करे चारा लूटने वालों के साथ हाथ मिला कॉंग्रेस महबबत की दुकान के संदेश के जरिए एकता के सूत्र का सिरा अपने हाथों में रखना चाहती है लेकिन 23 जून की बैठक के साथ उसके सामने कई सवाल भी होगे एक राहूल गांधी मोधी की मुखाबले विपक्ष का चेहरा बन सकेंगे या नहीं तो क्या यूपी में अखिलेश राहूल गांधी को लेकर सहज हो जाएंगे 3. ममता बेनरजी क्या कॉंग्रस की छत्री के नीचे आना चाहेंगे 4. क्या निटीश राहूल के पक्ष में केसियार और केच्रिवाल जैसे नेताओं को साथ पाएंगे 5. मैं अगर्पी पूल प्राई इन्दीशiva लाहूल कुंगे हूंगे 4. में आप प्राइंगे 4. प्राइंगे 4. बारिवाल 5. बारिवां-प्राफश और-छे राभूल 5. बारिवाल 5. बारिवा अप्राफश में एंधार लोडूल प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के खिलाफ मोर्चा खोलते हैं ताकि भारतिये समुदाय को अपने साथ कर सके लेकिन क्या ये वागई इतना असान है राहुल ने करनाटक में जीत दिला कर कॉंग्रेस को फिर से बड़े फलक पर स्थापित जरूर कर दिया है लेकिन ये साबित होना अभी बागी है क्योंकि अपील भी राश्ट्री हो चुकी है आपने पांच वर्थ पहले राजस्तान में भी एक जनादेश दिया था और बदले में राजस्तान को क्या मिला क्या मिला अस्थिर्ता और अराजक्ता यहां पांच साल से विधायक, मंत्री, मुख्यमंत्री आपस में लड़ने में ही बीजी है करनाटक को जीत कर कौंग्रेस ने बहुत सारे सवालों का जवाब तो दे दिया है तेकिन सिर्फ राजमी से कौशल का, प्रशासनिक कौशल का नहीं है अभी तो ये भी साबित होना बाकी है कि राहुल राजस्थान में कौंग्रेस की लड़ाई को कैसे शांत करेंगे यूपी बिहार में कमजोर कौंग्रेस को कैसे मजबूट करेंगे पंजाब और बंगाल में कौंग्रेस को कैसे वापस लाएंगे क्या विपक्ष के नेता उन्हें गंभीर मानने लगे हैं ये सवाल है करनाटक जीत के बाद राहुल की लोग प्रियता बढ़ी है ये भी सच है लेकिन क्या विपक्ष उनकी लोग प्रियता की ज्छाओं में काम करने को तयार है ये बड़ा सवाल है अधिक से अधिक पार्टियों को पूरे देश में एक जुट करने का प्रयास करना और उसके लिए हम लोग अपना कोशिश करेंगे, सब लोग एगरी करेंगे, वो सब लोग बैठेंगे और एक साथ हम लोग आगे का काम करेंगे, मिल करके चलेंगे, ये बात तैफ हो गई है जब जब पियम मोदी के खलाफ कौन का जिक्र आता है, ये सवाल सबसे बड़ा होता है कि क्या राहूल गांधी सर्व सुईकार है करनाटक में शपद ग्रहन समारोह में मंच पर चहरे तो बहुत नज़र आए थे लेकिन राहूल के नाम पर 2024 के लिए अब तक किसी ने हा नहीं कहा है इसलिए सवाल ये भी है कि क्या कोई तीसरा मोड़चा भी आकार लेगा कॉंग्रेस विजय के उत्साह में लबरेज ये विपक्ष राहूल के राजनीतिक भागी के लिए साथी भी है और चुनौती थी